हे गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ gulab jamun recipe, जो कि बहुत ही आसानी से घर में बन जाती है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनती है। तो ये घर के सामानों से बन जाती है, ये bina khoya bina mava ये बन जाती है। तो देखने में आप देख रहे हैं कितनी यम्मी लग रही है, खाने में उतनी ही टेस्टी है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको और मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी gulab jamun कैसी बनी है। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना, देख लेते हैं इसको कैसे बनाया जाता है। तो इनको बनाने के लिए हम यहाँ पे ले लिए हैं कुछ सामान जिससे हम इन्हें बनाएंगे। ये सब सारे सामान जो है अवेलेबल ही होता है घर में ही, सबके घर में ही अवेलेबल होता है, कोई बाहरी सामान सब नहीं बना रहे हैं इनको। तो आप देख लेते हैं हमको इनके लिए क्या-क्या सामान की ज़रूरत है। तो सबसे पहले तो आप देख लीजिए कि ये मिल्क पाउडर हमने ले लिए हैं एक कप। तो एक कप हमने मिल्क पाउडर ले लिया है यहाँ पे। अगर आपके घर में कोई मेहमान आ जाए, अगर आपको कुछ मीठा खाना हो तो आप झटपट में इन्हें बना सकते हैं। तो ये मिल्क पाउडर हम एक कप ले लिए हैं और इनके साथ ही हम ये चार बड़े टेबल स्पून ले लिए हैं घी, और ये एक कप दूध है, और ये आधी कप मैदा और दो कप हमने चीनी ले रखे हैं चाशनी बनाने के लिए। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला के आपको ये अच्छा सा एक डो तैयार करके gulab jamun बनाना है। तो इनको बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे और गैस को अभी ऑन नहीं करना है, हमें ऑफ ही रखना है। और कढ़ाई में हम सबसे पहले इसमें डाल लेंगे दूध। तो जो हम एक कप दूध लिए हैं उसको हम डाल लेते हैं। अगर आप ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हैं तो सामग्री बढ़ा सकते हैं इसमें। तो सबसे पहले हमने ये दूध डाल लिए और दूध के साथ ही इसमें हमने घी मिला लिए हैं और दूध और घी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। दूध और घी दोनों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी हम गैस को बिल्कुल भी नहीं जलाए हैं और अब हम इसमें मिल्क पाउडर मिला रहे हैं। तो मिल्क पाउडर को आप अच्छे से आपको फेंटना है ताकि इसमें लम्स ना रहे। और अब हम गैस का फ्लेम ऑन ऑन कर लेंगे और तब हम इसको मिलाएंगे और इसको अच्छे से मिला लेना है, लम्स ना रहे। तो आप धीरे धीरे मिलाते जाइए, इसकी कंसिस्टेंसी जो है अपने आप ही बन जाएगी। तो आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट के बाद ये हमारा इसकी डो की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से हो गई है। तो अब इनको बीच में चलाते ही रहिए, बिल्कुल भी उसको छोड़ना नहीं है, नहीं तो क्या होगा, ये नीचे से मिल्क पाउडर है ना इसमें, तो नीचे से चिपकने की चांसेज है, इसलिए आप चलाते रहिए इनको बराबर। तो चलाते चलाते इसको डो की कंसिस्टेंसी में हमें लाना है। तो आप देख रहे हैं कि ये कितने अच्छे से डो के कंसिस्टेंसी में आ गए हैं। तो बस अब हम इसे निकालना है हमें। अब ये अपनी सही तरीके से बन गई है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे और फ्लेम को ऑफ कर देंगे। तो हम इसे निकाल लिए हैं एक बाउल में और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तब तक हम इधर चाशनी बनाएंगे। तो चाशनी बनाने के लिए हमने पतीले रख लिए है गैस पे और इसमें हम डाल देंगे चीनी। तो दो एक कप मिल्क पाउडर के साथ हमने दो कप चीनी लिए हैं। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा ले सकते हैं। मेजरमेंट के लिए कोई भी एक कप या कटोरी सेट कर ले। तो दो कप चीनी के साथ हमें एक कप पानी लेना है। जितना चीनी आप ले उसी मात्रा से, उसी नाप से आप आधा ही पानी लेना है, इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है।
तो बस हम एक कप और थोड़ी सी ज़्यादा और पानी इसमें डालेंगे और इसका एक चाशनी तैयार करेंगे। तो चाशनी मुझे बिल्कुल एक या दो तार की नहीं चाहिए होगी, बस चिपचिपी सी चाशनी होती है इसकी gulab jamun की। तो बस इसको चलाते हुए चीनी को मेल्ट करना है और आप इसको चलाते रहिए। जैसे ही हमारी चीनी मेल्ट हो जाएगी तो हमारी चाशनी इसमें जो है हमें डालना है इलायची का फ्लेवर। तो आप कोई सा भी फ्लेवर अपना ऐड कर सकते हैं इसमें जो आपको पसंद हो। तो हमारी चीनी जो है मेल्ट हो गई है अब चाशनी में, तो आप देख सकते हैं। तो इसमें अब हम डालेंगे थोड़ी सी केसर के धागे। तो अगर आपके पास केसर ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हो, या इसमें चाहे तो आप थोड़ा सा फूड कलर हल्का सा डाल सकते हो। तो मैंने इसमें केसर के धागे डाल दिए हैं और इसमें अब हम मिलाएंगे आधी चम्मच के करीब गुलाब गुलाब जल। तो ये gulab jamun बन रहे हैं तो इसमें गुलाब जल डालना तभी तो ये इसका टेक्सचर आएगा। तो हम इसमें थोड़ा सा गुलाब जल डाल दिए हैं और इसके साथ ही इसमें हम इलायची का पाउडर डाल देंगे आधी चम्मच। अगर आपको इलायची फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इन्हें अच्छे से मिला लेंगे तीनों चीज़ों को। तो बस अब ये हमारी चाशनी जो है बनके तैयार हो गई है। आप छू के देख सकते हैं इसको, जब जैसे ही ये दोनों उंगलियों के बीच में लेंगे ना, जैसी चिपचिपी सी हो जाएगी ना, बस आपकी चाशनी समझिए तैयार हो गई है। तो बस एक उबाल और आ जाएगी तो मैं इसे एक या दो मिनट में गैस बंद कर दूंगी। अब हमारी चाशनी बिल्कुल तैयार हो गई है। ये देखिए इस तरीके से आप अगर छुएंगे ना, चिपचिपी सी लगने लगेगी ना जैसी आपको, तो बस हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और ज़्यादा पानी डालेंगे ना तो फिर आपको पकाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसलिए पानी हम कम ही रखते हैं। तो चाशनी तैयार हो गई है। अब हम चलते हैं डो को तैयार कर लेते हैं gulab jamun बनाने के लिए। तो इसमें हम क्या करेंगे, अब जो हम डो तैयार किए थे उसमें हम चार टेबल स्पून मैदा मिक्स कर रहे हैं। तो चार टेबल स्पून इसमें हमने मैदा डाल दिए हैं और इसको अब इसमें हम डाल रहे हैं आधी चम्मच बेकिंग पाउडर। तो बेकिंग सोडा नहीं डालना है इसमें, बेकिंग पाउडर डालना है। अगर आपके पास ना हो बेकिंग पाउडर तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और थोड़ी सी हमने इसमें इलायची के पाउडर इसमें भी डाल दिए हैं ताकि इसका टेक्सचर भी अच्छा आएगा, खुशबू आएगी। और इसमें भी थोड़ा सा गुलाब जल मिला दिए हम आधी चम्मच। और अब इन सभी चीज़ों को आप इनके अलावा भी बिना गुलाब जल का भी बना सकते हो अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाना है। इसमें इस डो को तैयार करने के लिए थोड़ी सी ताकत लगानी होती है, तो इन्हें आप हथेलियों की सहायता से थोड़ा अच्छे से मसल ले। जितना अच्छा से इसको मसलेंगे आपकी gulab jamun इतनी ही अच्छी बनेगी, बिल्कुल भी फटेंगे नहीं। क्योंकि gulab jamun का जो डो है थोड़ा अच्छा से तैयार करना होता है ताकत लगा के, तभी वो फटते नहीं है। अगर आप कम ताकत लगा के अच्छे से डो तैयार नहीं करेंगे तो gulab jamun फटने के चांसेज होते हैं। तो इसीलिए हम इसे अच्छे से तैयार कर लेंगे, अच्छे से गूँथेंगे इसको। तो ये लीजिए हमारा डो अब बन के तैयार हो गया है और आप देख सकते हैं कितना चिकना लग रहा है देखने में। तो अब हम इसके जो है gulab jamun के पीसेज बनाएंगे।
बस बिल्कुल इसी तरीके से आपको gulab jamun का जो डो है तैयार करना है। और अगर आपका डो जो है थोड़ा टाइट हो जाए तो आप थोड़ी सी हल्की सी पानी मिला के इसे ढीला कर सकते हो। अगर आपका डो टाइट हो जाएगा तो आपका gulab jamun भी टाइट बनने लगेगा फिर। तो इसीलिए आप डो को थोड़ा सा नरम ही रखें। तो हमें पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ी है। और अब हम इसे दोनों हथेली की सहायता से गोल करते हुए इसे हम gulab jamun का शेप दे देंगे। अगर आप चाहें तो इसे लंबे शेप में भी बना सकते हैं, क्योंकि gulab jamun लंबा वाला भी बनता है, लेकिन हम इसे गोल वाले ही बनाएंगे। तो ये लीजिए, हमने सारे gulab jamun बना के तैयार कर लिए हैं और इतने डो से हमने चौबीस gulab jamun बना के तैयार किए हैं। अगर आप चाहें तो इसका साइज़ बड़ा भी रख सकते हैं, बट मैं छोटे साइज़ का बनाई हूँ। तो चलते हैं अब गैस की तरफ, इसको फ्राई कर लेते हैं। तो गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा रखी थी और उसमें डाल दिया था तेल और रिफाइंड ऑयल है ये, और ये गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे gulab jamun. तो ध्यान रखना है कि तेल को आपको ज़्यादा गर्म नहीं करना है, फ्लेम को हाई नहीं रखना बिल्कुल भी, मीडियम फ्लेम पे तलेंगे हम इसे। तो तेल देख रहे हैं, आपको देखने से ही लग रहा होगा कि मेरा तेल ज़्यादा गर्म नहीं है, मीडियम गर्म किए हैं हम। अगर हाई फ्लेम पे आप इसे तेल को गर्म कर लोगे तो क्या होगा, gulab jamun सारे जल्दी से कलर आ जाएंगे इसमें और अंदर से वो कच्चे ही रह जाएंगे। तो इसीलिए आप फ्लेम को थोड़ा मीडियम पे ही बनाएं इसको और तेल को ज़्यादा गर्म ना करें। और बस इसी तरीके से चलाते हुए हम gulab jamun बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये हमारा gulab jamun जो है कितना प्यारा सा कलर आ गया है इसमें, हम बना करके तैयार कर लिए हैं इसको। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं और निकाल के इसे चाशनी में डीप करेंगे। तो बस निकालते जाइए और चाशनी में डीप करते जाइए और ध्यान रखिए कि चाशनी जो है आपको बिल्कुल भी ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा गर्म ही होना चाहिए चाशनी। उसी टाइम में आप gulab jamun निकाल के उसमें डीप कर दें चाशनी में और बस उसको डीप करके अंदर तक, ताकि उसमें रस एब्जॉर्ब हो जाए। तो उसे डीप कर दीजिए चाशनी में और उसके बाद जो है सो आप इसी तरीके से हम दूसरा gulab jamun भी बना लेंगे। और एक बार बना के देखिएगा, ऐसा टेक्सचर आपको लगेगा, खाने में इतनी टेस्टी लगेगी कि आपको बार-बार बना के खाने का मन करेगा। फिर दुकान जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, घर में ही बना के आप खाओगे। तो बस इसी तरीके से मैंने दूसरा भी gulab jamun जो है बना के तैयार कर लिए हैं और इसे भी हमने चाशनी में डाल दिए हैं और इसे भी हम उसमें डिप कर देंगे चाशनी में सारे gulab jamun को। तो सारा gulab jamun मेरा बन के तैयार हो चुका है और इसे हम इसी में चाशनी में छोड़ देंगे एक से डेढ़ घंटे के लिए, ताकि ये अच्छे से रस एब्जॉर्ब कर ले। और इसे ढक करके एक से डेढ़ घंटे के लिए रख देंगे। फिर एक से डेढ़ घंटे के बाद इसे हमने निकाल लिए बाउल में और आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे लग रहे हैं, कितने यमी लग रहे हैं और बहुत ही स्पंजी बनी है ये और खाने में उतनी ही टेस्टी है। तो मैंने सर्व करने के लिए एक छोटे बाउल में भी दो पीस निकाल के रख लिए हैं।
और आप देख सकते हैं इनकी स्पंज की ये कितनी स्पंजी है। और बस मैं आपको एक काट करके भी दिखा देती हूँ ये कितनी अच्छी बनी है। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे फर्स्ट टाइम है।